नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में भारत के प्रथम महिला पुरुष भाग दो के कुछ महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्न उत्तरों के बारे में जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। प्रश्न क्रमांक ग्यारह, भारत के प्रथम अंतरिक्ष यात्री कौन थे? A Ravish Malhotra, B Mohit Sharma, C Rakesh Sharma या डी दिनकर राज। और इसका सही जवाब है ऑप्शन सी राकेश शर्मा। राकेश शर्मा भारत के पहले और विश्व के 138वें अंतरिक्ष यात्री थे। इनका जन्म 13 जनवरी उन्नीस सौ उनपचास को पंजाब के पटियाला में हुआ था। प्रश्न क्रमांक 12, भारत के सर्वोच्च न्यायालय की प्रथम महिला न्यायाधीश कौन थी? A Razia Sultana, B M Fatima Beevi, C Sufia Sheikh या डी ए फहीम कुरैशी। और इसका सही जवाब है option B M Fatima Beevi, जिनका पूरा नाम मीरा साहिब फातिमा बीवी है। इनका जन्म 30 अप्रैल उन्नीस सौ सत्ताईस को हुआ था। एम फातिमा बीवी वर्ष उन्नीस सौ उनानबे में न्यायाधीश पद पर नियुक्त होने वाली पहली भारतीय महिला है। प्रश्न क्रमांक तेरह, भारत की शांति के नोबेल पुरस्कार से सम्मानित प्रथम भारतीय महिला कौन थी? A Indira Gandhi, B Yashodaben, C Mother Teresa या डी इनमें से कोई नहीं। और इसका सही जवाब है option C Mother Teresa. Mother Teresa जिनका जन्म 26 अगस्त 1910 को अल्बेनियाई परिवार में हुआ था, दुनिया उन्हें मदर टेरेसा के नाम से जानती है, लेकिन वास्तविक में उनका नाम अग्नेस गोंझा बोयाजिजू था। Mother Teresa Roman Catholic nun थी, जिन्होंने 1948 में स्वेच्छा से भारतीय नागरिकता ले ली थी। इन्हें भारत के शांति के नोबेल पुरस्कार से सन उन्नीस सौ उनासी में सम्मानित किया गया था। प्रश्न क्रमांक चौदह, भौतिक शास्त्र के लिए नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? A Radhakrishnan, B Abdul Kalam, C Zakir Hussain या डी चंद्रशेखर वेंकटरमन। और इसका सही जवाब है ऑप्शन डी चंद्रशेखर वेंकटरमन। चंद्रशेखर वेंकटरामन का जन्म 7 नवंबर सन अठारह सौ अट्ठासी ईस्वी में तमिलनाडु के तिरुचिरापल्ली नामक स्थान में हुआ था। रामन प्रभाव के लिए इनको सन 1930 ईस्वी में नोबेल पुरस्कार दिया गया। 28 फरवरी 1928 को चंद्रशेखर वेंकटरमन ने रामन प्रभाव की खोज की थी, जिनकी याद में भारत में इस दिन को प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के रूप में मनाया जाता है। प्रश्न क्रमांक पंद्रह, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? A Subhash Chandra Bose, B W C Banerjee, C M K Sinha या डी वी पी बख्शी।
और इसका सही जवाब है option B W C Banerjee. Umesh Chandra Banerjee, जो व्योमेश चंद्र बनर्जी के रूप में भी जाने जाते हैं, भारतीय बैरिस्टर एवं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष थे। उमेश चंद्र बनर्जी का जन्म उनतीस दिसंबर अठारह को कलकत्ता के एक उच्च मध्यम वर्ग के कुलीन ब्राह्मण परिवार में हुआ था। प्रश्न क्रमांक 16, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में प्रथम भारतीय न्यायाधीश कौन थे? A doctor Vinoba Bhave, B doctor Nagendra Singh, C doctor Vijendra Singh या डी डॉक्टर मनोहर सिंह। और इसका सही जवाब है option B doctor Nagendra Singh. इनका जन्म 18 मार्च 1914 को डूंगरपुर में हुआ तथा इनका कार्यकाल अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में उन्नीस सौ पिचासी से उन्नीस सौ अट्ठासी तक रहा। डॉक्टर नागेंद्र सिंह की मृत्यु 11 दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठासी को द हेग, नीदरलैंड में हुई। प्रश्न क्रमांक 17, भारत रत्न से सम्मानित प्रथम व्यक्ति कौन थे? A doctor Sarvepalli Radhakrishnan, B Indira Gandhi, C Atal Bihari Vajpayee या डी जवाहरलाल नेहरू। और इसका सही जवाब है option A doctor Sarvepalli Radhakrishnan. इस सम्मान की स्थापना 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन में भारत के तत्कालीन राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद द्वारा की गई थी। उन्नीस सौ चौवन में भारत रत्न से सम्मानित डॉक्टर राधाकृष्णन भारत के दूसरे राष्ट्रपति थे। प्रश्न क्रमांक 18, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? A Sushmita Sen, B Meera Kumari, C Bachendri Pal या डी लारा सिन्हा। और इसका सही जवाब है ऑप्शन सी बछेंद्री पाल। सन उन्नीस सौ चौरासी में इन्होंने माउंट एवरेस्ट फतह किया था। वे एवरेस्ट की ऊंचाई को छूने वाली दुनिया की पांचवी महिला पर्वतारोही थी। इनका जन्म नकुरी, उत्तरकाशी, उत्तराखंड में 24 मई उन्नीस सौ चौवन को हुआ था। प्रश्न क्रमांक 19, भारत के प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति कौन थे? A doctor Abdul Kalam, B doctor Zakir Hussain, C doctor Mohammadullah या डी डॉक्टर सुलेमान खां। और इसका सही जवाब है option B doctor Zakir Hussain. Doctor Zakir Hussain स्वतंत्रता सेनानी एवं भारत के तीसरे राष्ट्रपति तथा प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति थे, जिनका कार्यकाल 13 मई उन्नीस सौ उनसठ से 3 मई उन्नीस सौ उनसत्तर तक था। डॉक्टर जाकिर हुसैन का जन्म 8 फरवरी अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में हैदराबाद, तेलंगाना के धनाढ्य पठान परिवार में हुआ था। प्रश्न क्रमांक 20, स्नातक उपाधि प्राप्त करने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? A Digambari Devda, B Suhani Tripathi, C Kadambini Ganguly या डी मेम कुंवर। और इसका सही जवाब है ऑप्शन सी कादम्बिनी गांगुली। कादम्बिनी ने अपनी शिक्षा बंगा महाविद्यालय में शुरू की और अठारह सौ अठहत्तर में बेथुइन स्कूल में कलकत्ता प्रवेश परीक्षा में प्रवेश करने वाली पहली महिला बनी थी। यही नहीं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में सबसे पहले भाषण देने वाली महिला का गौरव भी कादम्बिनी गांगुली को ही प्राप्त है।